हेलो स्टूडेंट, मैं Naresh Kumar math by Naresh ji sir classes से आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज फिर से हम msc फाइनल, जिसके अंदर हमारे पास पेपर फर्स्ट है analysis And advance calculus, और आज इसके अंदर हमारे पास यूनिट फिफ्थ में लेक्चर्स नंबर टू है और इस पेपर में ये हमारे पास Functional analysis की एक बुक है। ठीक है, ये जो लेक्चर्स टू है ये हमारे पास लेक्चर्स नंबर वन का ही आगे का हिस्सा है। लास्ट लेक्चर्स में हम यहाँ तक बता चुके हैं लेक्चर्स नंबर वन में, और वहां बताया गया था कि अब इसके आगे का हिस्सा नेक्स्ट लेक्चर्स यानी इस प्रेजेंट लेक्चर्स में आप पढ़ने वाले हैं। ठीक है, तो ये हमारे पास एक थ्योरम नंबर वन चल रही है जो state and prove existence theorem of a Hilbert space, यह स्टेटमेंट आपके सामने लिखा हुआ है, उस हिसाब से ये चल रही है। ठीक है, उम्मीद है आपने एक बार फिर से रिवाइज किया होगा और इसे समझने की कोशिश की होगी। या लेक्चर्स वन के बाद आप जस्ट ये लेक्चर्स नंबर टू देख रहे हैं। ठीक है, अब हमें करना है f of y is continuous. मैं पहले बताता हूँ, ये लेक्चर्स नंबर वन का एकदम से कंटिन्यूसली पार्ट है। अगर आपने वन नहीं देखा है तो इसको मत देखिए, कोई बेनिफिट आपको नहीं होने वाला है। ठीक है, क्योंकि हम लास्ट ईयर बता रहे थे कि हमें एक एफ ऑफ वाई डिफाइन किया था इक्वेशंस नंबर टू में कि f of y x is equal to T x comma y everywhere x y belong करता है एच के अंदर। फिर हमें दो बातें प्रूव करनी थी कि f of y is linear transformation and f of y is continuous. F of y is a continuous, ये हमें दो बातें प्रूफ करनी थी। ठीक है, अब देखिए हमारे पास ये कंटिन्यूअस वाले हिस्से, ये तो हम प्रूफ कर चुके हैं for f of y is linear transformation, for f of y is linear transformation, ये हम कर चुके हैं। अब हमें प्रूफ करना है f of y is continuous. Yes, अब हमें प्रूफ करना है f of y is continuous. अगर आप यूनिट फोर्थ अच्छे से याद है आपके, पढ़ चुके होंगे इससे आने से पहले, तो आपको पता है वहां आप ऐसे करते थे कि अगर एफ ऑफ एक्स है ये k into norm of x आ जाए तो हम बोल देते थे कि भाई एफ है वो बाउंडेड है। अगर मैं पीछे की यूनिट का याद दिलाऊं तो एफ बाउंडेड है और एफ बाउंडेड है इसका मतलब एफ क्या है, कंटिन्यूअस है। इसका मतलब एफ क्या है, एक कंटिन्यूअसली पार्ट है। ठीक है, इसका मतलब हमारे पास एफ क्या है, एक कंटिन्यूअसली पार्ट है। ठीक है, तो ये दो बातें हमारे पास f of y continuous proof करना है, तो कुछ इस प्रकार से हमें ये कंडीशंस लेके आनी है ताकि ये हमारे पास पीछे वाली यूनिट में ही मैच हो जाए। क्यों हो जाए पीछे वाली में? क्योंकि यूनिट फोर्थ में हम Hilbert Space पढ़ चुके हैं, अब उसी का थोड़ा सा एडवांस लेवल हमें इस यूनिट फिफ्थ में पढ़ना है। ठीक है, तो यहां तक आप इसे कंटिन्यूसली चलाते हुए आ रहे थे। अब हमें करना है for f of y is continuous. इसके लिए देखिए आप फ्रॉम इक्वेशंस टू।
इसके लिए हम देखेंगे फ्रॉम इक्वेशंस टू। इक्वेशंस टू में हमारे पास क्या है भाई, f of y x is equal to T of x comma y, T of x comma y. हमें देखो मैंने अभी भी बताया था कि पीछे वाली यूनिट में हम ऐसे करते थे f of x less k into norm of x, यानी जो भी ब्रैकेट्स में है वो आ जाए। अब की बार हमारे पास क्या है, यहाँ एफ के नीचे लगा है तो ऐसे हमें लेके आना है, जबकि है क्या हमारे पास एफ ऑफ वाई एक्स ये रहा। इक्वेशन वन कहती है टी एच से एच में जाता है, टी कंटिन्यूअस है और टी हमारे पास लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है। ये कहती है f of y x is equal to inner product का साइन आ गया T x comma y everywhere x y belong capital H, और कैपिटल एच एक Hilbert Space है। ठीक है, हमें ऐसे ला के लेके आना है। तो ये रहा देखो फ्रॉम इक्वेशंस टू। अब क्या लगा दूं, इसके नॉर्म लगा दूं, तो that implies यहां भी देखिए हम नॉर्म लगाएंगे f of y into x, और यहां भी हम नॉर्म लगाएंगे T of x comma y, T of x comma y. देखिए हमने यहां मतलब दोनों साइड में हमने क्या लगा दिया, नॉर्म का साइन लगा दिया, यहां भी नॉर्म लगा दिया और इक्वल में यहां भी हमने नॉर्म लगा दिया है। ठीक है, अब ये टी एक्स कोमा वाई हमारे पास किस प्रकार से होता है, देखिए ये टी एक्स कोमा वाई तो लेफ्ट साइड में तो ये चलता रहेगा एफ ऑफ वाई नीचे एक्स है, और ये देखिए T of x comma y है, तो क्या इसे हम ऐसे लिख सकते हैं T of x into norm of y, into norm of y. अब हमने ऐसा क्यों लिखा, तो याद करो using Cauchy square, using Cauchy squared inequality, inequality. ठीक है, तो अगर आपका यूनिट फोर्थ बहुत ही अच्छे से पढ़ा हुआ तो आप 100% इस बात को समझ सकते हैं कि हमें बाउंडेड या कंटिन्यूअस लेके आना है तो कुछ ऐसा प्रूफ ही करना होगा। ठीक है, अब देखिए हमारे पास टी ऑफ एक्स क्या होता है, तो that implies ये तो चलता रहेगा ऐसा का ऐसा, f of y into x, ये आ जाएगा हमारे पास T of x. T of x क्या है, ऑलरेडी कंटिन्यूअस है, तो ये आ जाएगा k into norm of x, k into norm of x, और ये y ऐसा का ऐसा, और साइड में लिख देना कि चूंकि t is continuous, yes t is continuous या t is bounded, या t is bounded, और याद नहीं रहे तो ऐसे लिख सकते हो यूजिंग इक्वेशन वन, क्योंकि देखिए इक्वेशंस वन के अकॉर्डिंग, इस इक्वेशंस वन के अकॉर्डिंग T है वो लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन भी है और t है वो कंटिन्यूअस भी है। अगर t continuous है तो ये वाली कंडीशन बनेगी कि norm of x k of x है। अब f की जगह हमारे पास t चल रहा है तो ये ऐसे आ जाएगा k into x है, ठीक है। तो ये हमारे पास है t of x कहां से चला गया, इधर से कैपिटल इसे स्मॉल के कैसे मान लो k into norm of x, जहां k एक पॉजिटिव नंबर है, जहां k एक ही पॉजिटिव नंबर है, लिख सकते हो k एक पॉजिटिव नंबर है या k greater zero, ठीक है। अब देखिए हमारे पास इसको हम क्या लिखेंगे, that implies, समझते जाइए आप तो नीचे लिखते जाइए, that implies f of y x less small k small x into a, ऐसे मान लिया हमने a। क्यों मान लिया भाई, चूंकि y belong h is fix. याद करो हमने माना था कि हमने माना था कि एक फिक्स्ड एलिमेंट है, y belong करता है h के अंदर। अगर ये फिक्स है तो हम मान सकते हैं इसका नॉर्म एक पॉजिटिव नंबर आएगा, जो एक एक पॉजिटिव नंबर आएगा। चूंकि y हमने फिक्स एलिमेंट लिया था इस Hilbert Space H के अंदर, और जब भी हम ऐसे स्पेस के अंदर लेंगे तो मान के चलेंगे कि इसकी वैल्यू एक ही पॉजिटिव नंबर है, ठीक है। अब देखिए k भी पॉजिटिव और a भी पॉजिटिव, इसका मतलब इन दोनों को हम कर देंगे k dash मान लो, ठीक है, where k dash is equal to k into a, ये दोनों का प्रोडक्ट भी ग्रेटर जीरो है, ठीक है भाई, दोनों का प्रोडक्ट भी ग्रेटर जीरो है। तो ये आ गया हमारे पास f of y into x, f of y into x is equal to k dash x, और बोलेंगे that implies f of y is bounded या कंटिन्यूअस। ये बाउंडेड भी लिख सकते हो या हमारे पास कंटिन्यूअस भी लिख सकते हैं, ठीक है भाई। और यही हमें प्रूफ करना था कि f of y is continuous आ जाए। समझना बात को ध्यान से, यही हमें सिद्ध करना था कि f of y हमारे पास कंटिन्यूअस आ जाए या बाउंडेड आ जाए, ये कंटिन्यूअस की कंडीशन होती है। तो सबसे पहले हमने इस इक्वेशन नंबर टू को यहां से काम में लिया। काम में लेने के बाद हमने दोनों तरफ इसके नॉर्म लगाया। सबसे पहले कोसी स्क्वाज इनइक्वलिटी को काम में लेके लेस ऐसे साइन लगाया। ये जो टी ऑफ एक्स है ऑलरेडी कंटिन्यूअस है, by using one t is continuous, तो ऐसे आ गया। y हमारे पास फिक्स था, उसको एक पॉजिटिव पॉइंट a मान लिया, k और a का प्रोडक्ट फिर से एक पॉजिटिव नंबर k dash मान लिया और नॉर्म ऑफ एक्स, तो ये अपने आप f of y is bounded या कंटिन्यूअस, ठीक है। तो सबसे पहले हमें हमने जो लिखा था at first we shall show that f of y is linear transformations and continuous, तो एक हमारे पास लीनियर ट्रांसफॉर्मेशंस भी हो गया और ये हमारे पास कंटिन्यूअस भी हो गया है, ठीक है भाई। ये हमने कंटिन्यूअस भी सिद्ध कर लिया और एफ ऑफ वाई को पिछले वाले लेक्चर्स वन में हमने लीनियर ट्रांसफॉर्मेशंस भी सिद्ध कर लिया था।
तो हमें बिल्कुल ईमानदारी से स्टेप बाय स्टेप चलेंगे तो कहीं भी कोई दिक्कत आपके समझने में नहीं आएगी। ठीक है, अभी तो आप देखते जाइए, देखते ही देखते हम इस थ्योरम को किसी ना किसी डेफिनेशंस के अंदर कन्वर्ट कर देंगे। अब आपको इसके नीचे लिखना है so so here so here we see that, so here we see that, अतः हमने देखा कि f of y is linear transformation and f of y is continuous. Yes, हो गया नहीं, अभी अभी किया है कंटिन्यूअस या bounded. F of y is continuous या bounded, so that, so here we see that f of y is linear transformation, f and f of y is continuous. So so map f of y is, map f of y is, बताओ ये फंक्शनल हुई कि नहीं हुई? यस, ये हमारे पास फंक्शनल हुई कि नहीं हुई? फंक्शनल्स कैसे होता है भाई? एफ ऑफ वाई जाएगी कहां से? एच से सी के अंदर। दो कंडीशन, लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन और कंटिन्यूअस होनी चाहिए। तो f of y linear transformation है, एफ ऑफ वाई कंटिन्यूअस है और Hilbert Space एच से कॉम्प्लेक्स की ओर जाती है। तो हम लिखेंगे map f of y is a functional, is functional on Hilbert space capital H, on Hilbert space, या डायरेक्ट लिख देना on Hilbert space capital H. या दूसरे शब्दों में हम बात करें तो आप बोल सकते हो f of y, f of y belong करेगा एच और ऊपर स्टार लगा दो, ताकि ये क्या बन गया हमारे पास फंक्शनल्स बन गया। ठीक है, अब यहां आके हम एक छोटी सी थ्योरम को काम में लेंगे और वो थ्योरम भी हमारे पास यूनिट फोर्थ में ही है। यस, और राइज रिप्रेजेंट थ्योरम नाम से आप देखोगे तो लास्ट में से आपको ये लिखी हुई मिल जाएगी, या शायद मैंने पीडीएफ में आपको बताया होगा। तो आप लिखेंगे that implies using by Riesz, using by Riesz, using by Riesz representation से theorem, using by Riesz representation, representation से थ्योरम। अब आपको ऐसी छोटी छोटी बातें आगे बढ़ने से रोकेंगी, है ना। There exist a, there exist, there exist a unique vector z in H, unique vector, vector z in capital H such that, such that. अब यहां हमारे पास एक समस्या है कि राइज रिप्रेजेंटेशन थ्योरम क्या होती है। तो अभी आपके पास ऑप्शन है, आप यूनिट फोर्थ के नोट्स उठाइए, लास्ट में से मिलेगी, शायद लास्ट ही लास्ट थ्योरम यही थी हमारे पास से राइज रिप्रेजेंटेशन से, Riesz represent R I E S Z, Riesz represent देख लेना मीनिंग आप अपने हिसाब से। Using by Riesz representation theorem there exist a unique vector z in H such that f of y x such that f of y x is equal to x और z, x और z। ठीक है, अगर मैं आपको बताऊं, वहां आपने यूनिट फोर्थ में क्या देखा था, राइज रिप्रेजेंटेशन थ्योरम में z की जगह x था और आपने देखा था कि f of x is equal to x और y था और नॉर्म ऑफ f आपके y के बराबर था। तो यहां हमारे पास z, क्योंकि y हमने ऑलरेडी फिक्स कर लिया तो y की जगह z काम करेगा, तो ये आ जाएगा हमारे पास f of y into x is equal to x z। तो मतलब ये वाली बात भी आपको याद रखनी है, ठीक है भाई, ये वाली बात भी आपको याद रखनी है। यूनिट फोर्थ के अंदर में राइज रिप्रेजेंटेशन थ्योरम शायद P D F notes में मैंने डाला, वहां से देख लीजिएगा। इसका स्टेटमेंट हमारे पास कुछ ऐसा ही है। तो f of y x is equal to x z, इसे आप मान के चलिए इक्वेशंस नंबर थ्री, इसे आप मान के चलिए f के नीचे y fix है, y भी h में है, x भी h में है और z भी h में है, यानी लिखना नहीं, कई बार लिख चुके हैं, तीनों ही Hilbert Space H के अंदर है। ठीक है भाई, तीनों ही हमारे पास Hilbert Space H के अंदर हैं। तो ये हमारे पास f of y linear transformation और कंटिन्यूअस होने की वजह से फंक्शनल बन गया, और फंक्शनल होने की वजह से राइज रिप्रेजेंटेशन थ्योरम इस पर अप्लाई होगी, क्योंकि राइज रिप्रेजेंटेशन थ्योरम कहती है कि there exist a unique vector, और कहीं ना कहीं हमारे पास भी ऐसे चल रहा है, there exist a unique vector बोलो या adjoint operator बोलो, इसकी वजह से जो स्टार लगा हुआ है हमने एच के ऊपर स्टार लगा दिया है। देखिए थ्योरम में इसके ऑपरेटर मतलब adjoint operator बोल के थोड़ी सी पहचान हो जाए, क्योंकि अगर मैं सिंपल टी बोल दूंगा तो ये बोलोगे आप लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है, तो अगर हम स्टार लगा देंगे तो आप बोलोगे भाई ये adjoint operator है, ये हमारे पास adjoint operator है। इसी प्रकार अगर मैं सिंपल एच छोड़ देता तब तो Hilbert Space लगता, अब एच के ऊपर स्टार लगा दिया तो ये आ जाएगा कि ये फंक्शनल्स ऑन एच के लिए एच स्टार है। तो यहां भी लिखा है there exist, देखिए यहां भी लिखा है there exist a unique vector z in H, यहां भी लिखा है there exist a unique vector z in H, capital H के अंदर, और वेक्टर का नाम बदल के यहां adjoint operator लिख दिया है। इस वजह से यहां अपने आप राइज रिप्रेजेंटेशन थ्योरम है ये एक्टिवेट हो गया है। ठीक है, तो यहां से आप दो लाइन ध्यान में रख के और याद रखना कि हमारे पास आ चुकी है इक्वेशंस नंबर थ्री। ठीक है भाई, यहां से हम याद रखते हुए चलेंगे कि हमारे पास आ चुकी है इक्वेशंस नंबर थ्री, और करना क्या है हमें, अभी तक आप छोटी छोटी स्टेप बाय स्टेप आए हैं, हमें यूनिक प्रूफ करना है, adjoint operator लाना है, ये भी प्रूफ करना है T X Y is equal to X T star Y, ये सब अभी हमें प्रूफ ही करने हैं। ठीक है, तो ये मेरे पास आ चुकी है अपनी इक्वेशंस नंबर थ्री। मैं एक बार यहां लिख लेता हूं कि एफ ऑफ वाई एक्स है, ये हमारे पास एक्स कॉमा जेड से प्रदर्शित हुई है। ठीक है भाई, एफ ऑफ वाई एक्स है, ये हमारे पास एक्स जेड से डिफाइन हुई है। तो हमें बिल्कुल step by step step by step चलेंगे, तब जाके हम इस थ्योरम्स को अच्छे से समझ पाएंगे। अब आप फिर से एरो का साइन लगा के लिखो नाउ ऑल्सो, नाउ ऑल्सो। अब हमें इसको रिप्रेजेंट करना है, किसको, adjoint operator को। हम नहीं जानते adjoint operator की डेफिनेशन, तो इसके लिए हम लिखेंगे एक बार नाउ ऑल्सो। अगर मैं ऐसे लिखूं टी बिलोंग एच से एच, तब तो आप जान जाओगे किसकी है ये, केवल ऑपरेटर है। इसका मतलब क्या होगा भाई, operator on a Hilbert space, operator on a Hilbert space. अगर मैं यहां स्टार लगाता हूं तो यहां क्या बन जाएगा, adjoint operator of a Hilbert space. ठीक है, किस प्रकार से डिफाइन होगा, डिफाइन बाई, किस प्रकार से डिफाइन होगा भाई ये हमारे पास है define by T star, T star यहां फिक्स था ना, y is equal to, is equal to, जैसे मान लो जेड मान लो जेड, और एवरीवेयर क्या बोलोगे भाई, जेड किसके अंदर जाएगा, Hilbert Space एच के अंदर, और वाई भी फिक्स है, वाई भी किसके अंदर जाएगा, Hilbert Space एच के अंदर। ए फोर, या, या तो ऐसे लिखो या ऐसे लिखो फॉर एवरी, खूब अच्छे से पता नहीं इस बात का, for every Y Z belong करेंगे एच के अंदर। ठीक है, तो ये आ गया हमारे पास T star Y is equal to Z. इसको हम बोलेंगे इक्वेशन से, या ऐसे देख लो डायरेक्ट। अब जेड की वैल्यू ये रख दो, सो फ्रॉम इक्वेशंस थ्री, सीधा लिख दो ना, क्यों इक्वेशंस बढ़ाएं फालतू में। So from equations three, equations three क्या कहती है भाई, F of Y into X is equal to X into Z, और जेड के बराबर क्या है, टी स्टार वाई, जेड के बराबर क्या है, टी स्टार और वाई। इसको हम मानेंगे इक्वेशंस नंबर फोर, इसको हम मानेंगे इक्वेशंस नंबर फोर। ठीक है, तो यहां के ध्यान रखेंगे, एक हमारे पास इक्वेशंस थ्री है और इक्वेशंस नंबर फोर आ गई है X T star Y is equations number four.
इक्वेशंस नंबर फोर। ठीक है, तो ऐसे हमें बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप चलना है। अगर सिंपल टी छोड़ोगे तो ऑपरेटर बन जाएगा, adjoint operator बनाना है तो आपको स्टार लगाना है, बस केवल इतना सा ही पहचान है। ऑपरेटर होता तो सिंपल टी छोड़ते, एडजॉइंट लगा दिया तो बोल रहा है कि आप इसे प्रदर्शित करिए थ्योरम के अंदर टी स्टार से, तो यहां हम टी स्टार से प्रदर्शित कर लेंगे। टी स्टार से ये वाई, ये वाई एच में जाएगा, ये जेड आगे वाले एच में जाएगा, बट दोनों एच हिल्बर्ट Hilbert Space <coughs> एक जैसे हैं, इसलिए वाई और जेड दोनों ही बिलोंग करेंगे एच के अंदर। ठीक है, तो ये आ गई है हमारे पास इक्वेशंस नंबर फोर। तो हम बिल्कुल छोटी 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 स्टेप्स वाइज स्टेप चलें तो यहाँ तक हम आ चुके हैं, और मेरे हिसाब से यहाँ तक आपको इक्की दुक्की स्टेप के अलावा कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। अब देख लो, तो सिंपल है, from equations three and four, from equation from equation से थ्री एंड फोर। देखिए थ्री क्या कहती है, f of y is equal to x z है। ये कहती है नहीं नहीं, f of y is equal to x T star y है। तो हम क्या लिखेंगे, फ्रॉम इक्वेशंस थ्री, ये आ जाएगा हमारे पास इक्वेशंस थ्री नहीं भी, फ्रॉम इक्वेशंस टू एंड टू लिखो, टू एक बार आप टू लिखिए भाई, from equations two and four. Two क्या कहती है, f of y x is equal to T x y है। क्या कहती है इसके अलावा टी एक्स वाई है। और जबकि फोर कहती है कि नहीं नहीं, f of y x is equal to क्या है, एक्स टी स्टार वाई है। ये बोल रहे नहीं, इसके आगे क्या है, एक्स टी स्टार वाई है। हमारे पास इसके साथ क्या है, एक्स टी स्टार वाई है। आप सिंपल छोड़ दीजिए बगैर ब्रैकेट लगाए। ठीक है, तो ये कहती है, देखिए ये रही इक्वेशन टू कहती है f of y x is equal to T x comma y है। ये कहती है नहीं, f of y x is equal to x T star y है। इसका मतलब ये दोनों क्या हो गई, बराबर हो गई। और देखो यही प्रूफ करना था क्या, such that T x comma y is equal to x T star y और एवरीवेयर एक्स वाई बिलोंग करेंगे एच के अंदर। एक तो इसे मानो इक्वेशंस फाइव है और एक लिखो हेंस प्रूफ। एक हम मानेंगे इक्वेशंस नंबर फाइव है और एक हम लिखेंगे हेंस प्रूफ। ठीक है, तो ये वाली सिद्ध हो गई बात हमारे पास से T x comma y is equal to x of T stars y, everywhere x y belong करेंगे एच के अंदर, एवरीवेयर एक्स वाई बिलोंग करेंगे हमारे पास एच के अंदर। ठीक है, तो मैं बोलूं क्या हमारे पास थ्योरम कंप्लीट हो गई है? तो अभी थ्योरम कंप्लीट नहीं हुई है, अभी केवल हमने ये प्रूफ किया है सच that, एक मिनट देखो मैं यहां से थोड़ा सा डिलीट कर देता हूं एक बार। अभी हमने केवल ये प्रूफ किया है such that T x comma y is equal to x T star y everywhere x y belong करता है एच के अंदर। इसे मैं एक बार इक्वेशन नंबर फाइव में मान लेता हूं। अब ये हमारे पास प्रूफ हो चुकी है। ठीक है भाई, अब ये हमारे पास कंप्लीट कंप्लीट प्रूफ हो चुकी है।
ठीक है, तो ऐसे हमें बिल्कुल step by step step by steps आएंगे तो यहां तक हमारे पास किसी भी प्रकार की दिक्कतें नहीं आएगी। अब क्या करना है हमें, ये वाली स्टेप तो चलो सिद्ध हो गई है, अब हमें प्रूव करना है कि ये यूनिक हो। कौन यूनिक हो भाई? adjoint operator यूनिक हो, और ऑपरेटर का मतलब लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन हो। तो हम लिख, लिख लेते हैं पहले, now here we have to show that, now here we have to show that, now here we have to show that. अब हमें प्रूफ करना है कि adjoint operator T star is adjoint operator, adjoint operator T star is क्या क्या हो भाई टी स्टार। पहले तो हमारे पास यूनिक हो, टी स्टार इज यूनिक हो, पहले तो हमारे पास क्या हो, यूनिक हो, फिर हमारे पास क्या हो, लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन हो, टी स्टार इज यूनिक हो, T star is linear transformation हो, एंड खुद ये टी स्टार इज कंटिन्यूअस हो। ये बार बार वापस आएंगे, हो सकता है आपको थोड़ी बहुत परेशानी हो, बट ऐसा हमें प्रूफ ही करना ही होगा क्योंकि ऑपरेटर है। देखो ऐसे समझो आप एक बार इस बात को कि टी ऐसे था एच से एच, समझिएगा बात को, टी ऐसे था हमारे पास एच से एच, तब हमने टी को क्या किया स्टार्टिंग में, लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन प्रूफ किया, और टी को हमने कंटिन्यूअस प्रूफ किया, टी को हमने कंटिन्यूअस प्रूफ किया। यहां क्या है, यहां हमें देके क्वेश्चन में गिवन के नाम, नाम पर आ गया कि if T be an operator on a Hilbert space, तो ऑपरेटर का मतलब ये एक प्रकार से लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन का ही काम कर रहा है, यही ऑपरेटर हमारे पास इधर है, तो ये तो हम प्रूफ कर चुके। अब क्या लग गया है, टी स्टार लग गया है, इसका मतलब आप दिखाइए भाई, टी स्टार को भी लीनियर दिखाइए और टी स्टार को भी कंटिन्यूअस दिखाइए। तो हमने लिख दिया बाकायदा कि now here we have to show that adjoint operator T star is linear transformation, T star is linear transformation, T star is continuous, T star is continuous. और थ्योरम में यूनिक नाम और है, देखो मिक्सिंग हो गई होगी पूरी थ्योरम अब तक तो, बट थ्योरम में यूनिक नाम और है, तो T star is unique, T star is unique. यानी यहां अब हमें छोटे छोटे तीन पॉइंट प्रूफ करने हैं। ये पूरी line there exist a unique adjoint operator T of T on H तक सिद्ध हो जाएगी, नीचे वाली ये हम सीधे कर ही चुके हैं। ठीक है, तो लास्ट हमें दिखाना है T star is unique, T star is continuous and T star is linear transformation. ठीक है, तो मैं जगह की कमी है, आप इक्वेशंस नंबर थ्री और फोर ध्यान में रखिएगा।
आप थ्री और फोर है इक्वेशंस ध्यान में रखिएगा, मे बी पॉसिबल्स काम में आ जाए। अब हमें यहाँ छोटी छोटी तीन बातें और प्रूफ करनी है ताकि हमारे पास थ्योरम है ये कंप्लीट कंप्लीट प्रूफ हो जाए। समझिएगा, ऐसे ही नहीं है पूरे बीस नंबर इसके अंदर बहुत ही ध्यान से या केयरफुली चलना होगा। इसके साथ जो दूसरा क्वेश्चन आएगा वो बिल्कुल छोटा आएगा, तो टाइमिंग मैनेजमेंट वो आप एग्जामिनर है वो आपको अपने आप बना के देगा। ठीक है, तो अब हमें क्या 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 प्रूफ करना है, मैं यहां लिख देता हूं। तीन बातें यहां प्रूफ करनी है। ठीक है, पहली है हमारे पास टी स्टार है वो यूनिक आ जाए, आप मत लिखो भाई, टी स्टार है वो यूनिक आ जाए, टी स्टार है वो लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन आ जाए और टी स्टार है वो कंटिन्यूअस आ जाए। टी स्टार है वो हमारे पास कंटिन्यूअस आ जाए और इसी के साथ ही हमारे पास ये वाले लाइन यूनिक और adjoint operator के अंदर दोनों वाले लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन और कंटिन्यूअस प्रूफ हो जाएगी। नीचे वाली ये लाइन से हम प्रूफ कर चुके हैं। तो अब आप एरो का साइन लगाइए कि to prove to prove number one क्या करना है, या नंबर वन की वजह सीधा लिख दो, to prove T star is unique. Unique का मतलब क्या होता है भाई, इसके जैसा दूसरा ना हो, इसके जैसा दूसरा ना हो। जैसे मान लो कि नहीं भाई टी स्टार जैसा ही टी डैश है, मैं मान लेता हूं टी स्टार जैसा ही टी डैश है, और अगर ये दोनों बराबर आ गई तो हम मान के चलेंगे कि दोनों एक जैसे हैं, मतलब टी स्टार है वो यूनिक है। तो सबसे पहले हम इसमें ऐसे ही लिखेंगे कि लेट इफ पॉसिबल, सबसे पहले हम ऐसे लिखेंगे कि लेट इफ पॉसिबल, यदि संभव हो तो माना कि T star and T star and T star and, अब दूसरा आप कैसे भी ले सकते हो, टी स्टार स्टार भी ले सकते हो या टी डैश ले सकते हो, मतलब दो दिखाने हैं, या टी वन स्टार भी ले सकते हो, कोई आपकी मर्जी, बट दोनों डिफरेंट दिखाने हैं। तो हमने पहले लिख ही दिया है लेट इफ पॉसिबल, यदि संभव हो तो माना कि T star and T dash are satisfy equations five, are satisfy are satisfy equation five. और इक्वेशंस फाइव को सेटिस्फाई करने का मतलब आई ई, पहले तो रखिए टी स्टार, पहले तो रखिए T star I E T X comma Y, पहले तो रखिए टी स्टार, टी स्टार और वाई एवरीवेयर एक्स वाई बिलोंग करते हैं एच के अंदर, और एक बार आप रखिए टी स्टार की जगह टी डैश, ताकि हम देखना चाहें ये यूनिक है या नहीं है। एंड दूसरी बार हम रखेंगे T X comma Y, X और टी डैश वाई, Everywhere x y belong करेंगे एच के अंदर। ठीक है, हमने इक्वेशंस फाइव में क्या किया, माना कि टी स्टार और टी डैश दोनों इक्वेशंस फाइव को सेटिस्फाई करते हैं, तो एक बार तो हमने रहने दिया टी स्टार का टी स्टार और दूसरी बार हमने टी स्टार की जगह रख दिया है टी डैश। ठीक है, अब इसे आप छोटी इक्वेशंस वन मान लो एक बार और इसे छोटी इक्वेशंस टू मान लो, रोमन संख्या में ले लो वन एंड टू। तो अब हम लिखेंगे from one and two, from one and two. देखिए ये इसके बराबर है, ये इसके बराबर, दोनों की लेफ्ट हैंड साइड बराबर हैं, तो क्या आ जाएगी, x T star y is equal to x और टी डैश वाई। ठीक है, दैट इंप्लाइज कर लो, इसका अक्स हट जाएगा, इसका अक्स हट जाएगा, ऐसे मान के चलो आप तो T star y is equal to T dash y, और वाई क्या है बता दो, ये Hilbert Space है एच के अंदर है। फिर आप दोनों का वाई से वाई हटा दो, अगर आप ठीक ठीक देख पा रहे हो तो T star is equal to two dash, T star is equal to T dash. फिर आप इसका ये हटा दो, नीचे बिल्कुल ठीक ठीक दिखाई दे रहा है, T star is equal to T dash. ठीक है, कहने का मतलब y से y कैंसिल हो गए, अब टी स्टार और टी डैश बराबर आ गए, इसका मतलब हम क्या बोलेंगे, so T star is unique, so T star is unique. क्यों भाई? क्योंकि हमने माना था कि अगर संभव हो तो आप ऐसे मान लो कि टी स्टार और T dash two different different operators are satisfy equations five, but हमने शॉर्ट में लिख दिया कि टू डिफरेंट नहीं, आप सीधा लिख दो कि T star and T dash are satisfy equations five पे। तो एक बार तो टी स्टार का टी स्टार रहने दो, एक बार टी स्टार की जगह कोई भी सिंबल ले लो टी के ऊपर, जैसे हमने डैश लगा लिया है तो डैश ले लिया। अब यहां से पहले देखिए एक्स एक्स कैंसिल हो जाएगा, फिर ये मतलब कहने का मतलब लेफ्ट साइड से लेफ्ट साइड गायब हो जाएगी, फिर यहाँ राइट साइड से राइट साइड वाई से वाई गायब हो जाएगा, T star is equal to T dash और T star is equal to T dash का <coughs> सॉरी भाई, T star is equal to unique आ जाएगा। ठीक है, टी स्टार हमारे पास यूनिक आ जाएगा, यानी नंबर वन है ये हमारे पास इनकम्प्लीट हो गया है। ठीक है, अब क्या करना है हमें, for T star is linear transformation. ठीक है, अब सेकंड हमें क्या करना है, फिर से आप एरो का साइन लगाओगे, to prove T star is linear transformation. ठीक है, अब हमें फिर से लिखना है T star is linear transformation. तो आप लिखिए तुरंत T star is linear transformation और करने की कोशिश कीजिए। जैसे हमने टी को लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन सिद्ध किया था स्टार्टिंग में, फंक्शनल एफ ऑफ वाई की जगह है, उसी प्रकार इसे भी सीधे करना है। ठीक है, तो अब आ जाइए हमारे पास to prove T star is लिख देते हैं। अब हमें प्रूफ करना है कि टी स्टार है वो हमारे पास लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन हो। तो लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन के लिए हम मानेंगे कि लेट वाई और जेड बिलोंग करे, बताओ किसमें बिलोंग करेगा भाई, Hilbert Space एच के अंदर, एंड हमेशा अल्फा बीटा किसमें बिलोंग करेंगे, कॉम्प्लेक्स के अंदर। Then तो आप लिखोगे इसके अंदर लेट एक्स, लेट वाई और जेड बिलोंग करते हैं एच के अंदर एंड अल्फा बीटा बिलोंग करते हैं सी के अंदर, यानी कॉम्प्लेक्स नंबर के अंदर। तब हमारे पास क्या होगा, और टी स्टार को आप समझ ही जाओगे। तब हमारे पास क्या होगा, then from equation से five, then from equation five, then from equation से फाइव क्या है भाई हमारे पास से टी और एक्स स्टार, कैसे भी लिख लो एक बार, एक्स और ये लिख लो एक्स और टी स्टार वाई। पहले तो हम ऐसे लिखेंगे, एक्स इधर है और टी स्टार, और वाई की जगह मैं लेना चाहूंगा alpha Y plus beta Z, alpha Y plus beta Z, ठीक है, alpha Y plus beta Z. देखिए एक मिनट यहां से देखिए, उल्टा लिख रहा हूं मैं पहले, एक्स और टी स्टार वाई की जगह मैंने क्या लिख लिया, alpha Y plus beta Z, ताकि लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन आ जाए। कैसे होता है भाई लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन, अगर मैं आपको बताऊं तो आपको एक लाइन में ऐसे याद रखोगे, T alpha X plus beta Y is equal to alpha T X plus beta T Y plus beta T Y, ठीक है। यहां हमें क्या करना है, स्टार लगाना है, तो यहां हमारे पास टी स्टार आ जाएगा और ये टी स्टार आ जाएगा। समझो लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन का मतलब तो ये होता है, टी की जगह टी स्टार लेके आना है तो हम टी स्टार लेके आएंगे। अब देखिए अक्स अपनी जगह फिक्स है, अक्स अपनी जगह फिक्स है, तो मैं अक्स की बजाय वाई और जेड लिख लेता हूं, अक्स की बजाय मैं वाई और जेड लिख लेता हूं। तो हमें कहीं ना कहीं ऐसे लेके आना है कि T star alpha Y beta Z is equal to alpha T star Y और बीटा टी स्टार जेड। तो कहीं ना कहीं हमने ये लिख दिया alpha Y plus beta Z, alpha Y plus beta Z, ठीक है। क्या हो जाएगा, देखिए अक्स और टी स्टार वाई, तो ऐसे समझिए एक बार, ये टी स्टार इधर आके टी लग गया। देखिए एक बार यहां देखिए, इक्वेशंस फाइव ऐसे है, टी एक्स कॉमा वाई और ये है एक्स और टी स्टार वाई, मतलब टी स्टार को आप इस साइड में लाओगे तो ये टी हो जाएगा, या इस टी को इस साइड में लाओगे तो ये टी स्टार हो जाएगा। ऐसे समझ लो इसको, आगे चल के इसका नाम भी बताएंगे, Hilbert adjoint operator ही कहलाएगा। नाम ही ना adjoint operator है, किसके लिए, Hilbert Space के लिए चल रहा है, तो आगे चल के Hilbert adjoint operator ही होगा, ठीक है। तो आप ऐसे लिखोगे टी एक्स कॉमा वाई, अगर ये टी राइट साइड में ले जाते हो तब तो स्टार लग जाएगा, और राइट साइड से फर्स्ट साइड की ओर लेफ्ट साइड की ओर लाते हो तो ये टी बन जाएगा। यही अपने पास इक्वेशन फाइव है। तो हमने क्या किया, देखो एक्स और टी स्टार लगा दिया। अब मैं टी स्टार को क्या ला रहा हूं, लेफ्ट साइड में, यानी एक नंबर पोजीशन पे, तो यहां क्या आ जाएगा, टी आ जाएगा। तो क्या आ जाएगा यहां, टी आ जाएगा, टी एक्स, और ये क्या बचेगा, alpha Y plus beta Z, ये क्या बचेगा भाई, मतलब टी स्टार इस साइड में आके टी बन जाएगा, या यहां से उधर ले जाऊंगा तो टी स्टार बन जाएगा। ठीक है, तो बिल्कुल हमें step by step step by step से करना है। अब ये क्या हो जाएगा, लेफ्ट साइड तो ऐसी की ऐसी, ठीक है भाई, लेफ्ट साइड तो ऐसे की ऐसे आप लिख लेना, ऐसे की ऐसी। ये क्या हो जाएगा, T X comma alpha Y, ये क्या हो जाएगा T X comma alpha Y plus ये क्या हो जाएगा T X comma beta Z, T X comma beta Z. एक बार ये इसके साथ और एक बार ये इसके साथ, अगर आपके ठीक ठीक याद हो तो, अगर नहीं याद आए तो रहने देना, याद आ जाए तो लिख देना Hilbert Space की थर्ड कंडीशन है, या ये शब्द रहने देना। ठीक है, अब आपको पता है देखिए लेफ्ट तो चलता रहेगा ऐसा कैसा, अगर मैं अल्फा बाहर निकालूं तो क्या आएगा, क्या मेरे पास अल्फा बाहर आ जाएगा? नहीं। अगर एक नंबर पोजीशन पे होता तब तो निकल के आ जाता, दूसरी वाली पोजीशन पे है तो अल्फा के ऊपर बार लग के आएगा। और ये मैं पीछे एक यूनिट में बता चुका हूं, आप देख लेना, वहां मिल जाएगा कि अगर सेकंड पोजीशन से बाहर आता है तो बार लग जाएगा। इसी प्रकार बीटा अगर सेकंड पोजीशन से बाहर आता है तो बार लग जाएगा, टी एक्स कॉमा जेड। ठीक है, बिल्कुल सिंपल प्रॉपर्टी। लेफ्ट साइड ऐसा कैसा, अगर मैं अब इस टी को देखिए ध्यान से, अगर मैं इस टी को इधर ले जाता हूं तो क्या होगा भाई, अगर मैं इस टी को इधर ले जाऊं तो ये टी स्टार वाई आ गया क्या, बीटा छोड़िए ऐसा कैसा। अगर मैं इस टी को इधर ले जाता हूं तो स्टार लग जाएगा क्या, मतलब लेफ्ट टू राइट जाएंगे तो स्टार होगा, राइट टू लेफ्ट आएंगे तो स्टार ही हट जाएगा। ठीक है, अब देखिए अल्फा वापस अंदर लेके चलो, वापस अगर मैं सिंपल एक नंबर पे ले जाऊंगा तो अल्फा बाहर आ जाएगा, दूसरे पे ले जाऊंगा तो वापस अल्फा हट जाएगा। तो ये क्या बचेगा, अक्स अल्फा, मतलब ये यहां से सेकंड पोजीशन पे आएगा तो फिर से बार की बार आ जाएगी, और बार की बार का मतलब सिंपल दो बार लगेंगे नहीं, वापस अल्फा का अल्फा आ जाएगा टी स्टार वाई। ऐसे देखो बीटा जाएगा बार की बार, अरे वही ए इनवर्स की इनवर्स वापस क्या होता है, ए होता है, या ए संयुग्मी की संयुग्मी क्या होती है, वापस ए ही होती है, तो उसी प्रकार ये होगा। तो बीटा वापस हमारे पास सेकंड पोजीशन पे आ जाएगा, तो ये क्या आ जाएगा हमारे पास अक्स और बीटा टी स्टार और जेड, अक्स बीटा टी स्टार और जेड। ठीक है, अब इसकी नेक्स्ट स्टेप क्या होगी तो मैं यहां लिख लेता हूं, समझ गया, बिल्कुल ध्यान से देखो। ये हमने ऐसे लिखा, टी स्टार इधर लाए टी बन गया, इधर बन गया। अब टी एक्स का अल्फा वाई के साथ प्लस टी एक्स का बीटा जेड के साथ, टी एक्स का अल्फा वाई के साथ प्लस टी एक्स का बीटा जेड के साथ, अल्फा दो नंबर पोजीशन पे बाहर निकालेंगे, बाहर लग के आ जाएगा, बीटा दो नंबर पोजीशन पे बाहर लग के बी स्टार आ जाएगा। अब मैं वापस टी को इधर लेके गया, स्टार लग गया, वापस टी को इधर लेके गया, स्टार लग गया। अब मैंने क्या किया, अल्फा इसका वापस दे दिया दो नंबर पोजीशन पे तो बाहर हट गया, बीटा दो नंबर पोजीशन पे दे दिया तो बाहर हट गया।
ठीक है, अब हमारे पास क्या आएगा, देखिए बड़े ध्यान से देखिए, बिल्कुल आराम से चलने दीजिए, स्टेप बाय स्टेप से, कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब देखिए हमारे पास ये भी एक्स है और ये भी एक्स है, समझिएगा इस बात को, ये भी एक्स है और ये भी एक्स है, तो क्या मैं इसे ऐसे लिख सकता हूं, alpha T star Y plus beta T star Z. वापिस देख लो सही, Hilbert Space की conditions number three, Hilbert space करके देख लो, x alpha T star Y plus x alpha beta T star Z. ठीक है, ये हमारे पास आ गई अल्फा टी स्टार वाई और अल्फा टी स्टार सी जेड। ठीक है, और यही हमारे पास, अब देखो मैं इसकी लेफ्ट हैंड साइड लिख रहा हूं, इस साइड में लेफ्ट हैंड साइड हमारे पास क्या है, that implies, last he last में लिख लेना, that implies x और टी स्टार, अक्सी और T star alpha Y plus beta Z है, ये किसके बराबर आ गया भाई मेरे पास से, x alpha T star Y plus beta T star Z के, plus beta T star Z के। अब देखिए लेफ्ट साइड अक्स से अक्स गायब, तो क्या बचेगा हमारे पास, that implies T star alpha Y plus beta Z is equal to alpha, इसकी भी right side alpha T star Y plus beta T star Z, और लिख देना एवरीवेयर अल्फा बीटा किसके अंदर है, ये रहे कॉम्प्लेक्स नंबर के अंदर है, एंड वाई जेड किसके अंदर है, Hilbert Space एच के अंदर है, Y Z Hilbert space H के अंदर है। और यही हमारे पास कंडीशंस लेके आनी थी, तो हम बोलेंगे that implies T star is linear transformation. Yes, that implies T star is linear transformation. ठीक है, तो ये हमारे पास टी स्टार है, लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन भी आ गया है। तो हमें बहुत ही सावधानी पूर्वक अगर हम स्टेप बाय स्टेप से और पीछे की यूनिट अगर हमारे पास कॉन्सेप्ट बढ़िया से क्लियर हैं, या मैं ये कहूँ प्रैक्टिस की हुई है, तो आप ये ज़रूर आप इसे आजमा सकते हो कि अल्फा के बार कब लगेगा, कब वापस अंदर जाएगा। और प्रैक्टिस नहीं है तो आप ऐसा नहीं कर पाओगे। ठीक है भाई, प्रैक्टिस नहीं है तो आप वास्तव में ऐसा नहीं कर पाओगे। इसलिए चारों यूनिटों की, ये खास करके यूनिट फोर्थ है, वो तो आपकी बहुत ही अच्छे से क्लियर होनी चाहिए, तभी आप इस यूनिट फिफ्थ को अच्छे से कवर कर पाओगे। अदरवाइज बिल्कुल भी समझ में, बिल्कुल तो क्या समझ में तो आएगी, पर आप उतना अच्छे से मजा नहीं आएगा जितना आप उम्मीद लगा के इस लेक्चर्स को देख रहे हो। ठीक है, और पीछे के क्लियर हैं तो हंड्रेड परसेंट आपको मजा आएगा। हालांकि ये मजा है नहीं, बट आपको ऐसा फील होगा, पढ़ने की कम से कम इच्छा शक्ति जरूर होगी। ठीक है, तो हमेशा सोचें, मेरी भी कोशिश ये रहती है कि ज़्यादा से ज़्यादा सरल भाषा में बनाया जाए, ताकि आप कम से कम पढ़ने तो बैठो, समझ में आए ना आए वो बाद की बात है, है ना। तो अगर मैं आपको दो घंटे तीन घंटे लगातार बैठा के रख रहा हूँ तो ये कहीं ना कहीं ये आपकी भी बड़ी उपलब्धि है।
ठीक है, मैं मानते हुए चलूंगा कि आपकी ही मेहनत है, तभी आप दो घंटे तीन घंटे बैठे हो, कुछ कुछ जरूर समझ में आता है। ठीक है, तो ये हमारे पास हो गया to prove T stars is a linear transformation. अब हमें तीसरा क्या करना है, टी स्टार इज कंटिन्यूअस। तो लिखिए to prove T star is continuous. अब हमें प्रूफ करना है टी स्टार इज कंटिन्यूअस, और कंटिन्यूअस की हमारे पास इसको हम दूसरे तरीके से करेंगे। कैसे करेंगे भाई? कंटिन्यूअस को अभी अभी हमने ऐसे देखा था ना, टी एक्स है वो ऐसे आ जाए k into norm of x, k into norm of x, या मान लो एक्स की बजाय आप मान लो वाई चाहते हो तो आप वाई लिख लो, इसे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, है ना। अब की बार क्या करना है, टी के स्टार लगना है, तो हमारे पास ये कंडीशन आ जाए T star y less k into y, और ये के एक पॉजिटिव नंबर आ जाए तो ये अपने आप ही क्या हो जाएगा, कंटिन्यूअस या बाउंडेड। ठीक उसी प्रकार जिस प्रकार हमने एफ ऑफ वाई को कंटिन्यूअस सिद्ध किया था इसी लेक्चर्स के स्टार्टिंग में, ठीक वही प्रोसेस यहाँ अप्लाई करेंगे। तो ये भी हमारे पास बिल्कुल सिंपल सा है, कुछ ही स्टेप्स हैं ताकि आप अच्छे से इसे कवर कर पाओगे। ठीक है, हम लिखेंगे सिंस we know that, इसके लिए थोड़ा सा अजीब तरीके से चलेंगे और प्रॉपर्टियों का इस्तेमाल करेंगे जो हम पीछे की यूनिटों में पढ़ चुके हैं। क्या पढ़ चुके हैं भाई? T star y, T star y, ठीक है, टी स्टार वाई। अगर मैं इसका होल स्क्वायर कर दूं तो क्या होगा भाई? T star y comma T star y, और ऐसे मोड में बंद आएगी हमारे पास, ऐसे मोड में बंद आएगी। आपको खूब अच्छे से पता है कि हिल्बर्ट की पहली ही पहली कंडीशन ये होती है, ये आपने उल्टा लिखा होगा, लेफ्ट में ये लिखा होगा, राइट में ये लिखा होगा, ये by H one, by H one Hilbert की पहली ही पहली कंडीशन ये होती है। तो क्यों ना हमारे पास क्वेश्चन में दिया गया है कि ये Hilbert Space है, तो क्यों ना हम इसे काम में लें। तो टी स्टार्स वाई है, लेस टी स्टार्स वाई और टी स्टार से वाई है। ठीक है भाई, ये हमारे पास क्या आ गया, टी स्टार्स वाई और टी स्टार से वाई। अब देखिए मैंने अभी अभी बताया है, क्या मैं इस टी स्टार्स को इधर ले आऊं लेफ्ट में? देखिए कोई भी एक, जैसे चाहे तो इस लेफ्ट को इधर ले जाओ, चाहे राइट वाले को आप इधर ले आओ, एक ही बात है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये देखिए ये तो ऐसा कैसा, अगर मैं इस टी स्टार को इधर लाता हूं तब तो ये बनेगा टी और ये ऐसा का ऐसा, ठीक है, और या ये टी स्टार वाई छोड़ दो, अगर इस टी स्टार को इधर ले जाता हूं तो ये टी बन जाएगा, तो ये हमारे पास टी बन जाएगा, क्योंकि दो बार स्टार लगने का मतलब वापस से वही आ जाएगा। तो आप क्या करो, राइट से लेफ्ट की ओर आइए। आप क्या कीजिए भाई, राइट से लेफ्ट की ओर आइए, तो क्या होगा, एक तो टी, ये टी स्टार तो चला जाएगा टी में, ये ऐसा का ऐसा, ध्यान से देखिए, ये हमारे पास ऐसा का ऐसा और ये वाई, ये वाई, और लिख लियो साइड में यूजिंग इक्वेशन फाइव, यस लिख लियो साइड में यूजिंग इक्वेशन फाइव, ठीक है। अब आपने इतना आने के बाद वापस पढ़ा होगा कि कोसी स्क्वायर इनइक्वलिटीज क्या होती है, तो लिखते चलो इसको, टी स्टार वाई का होल स्क्वायर। अब ये क्या हो जाएगा, लेस इक्वल, एक तो इसके लग जाएगा टी टी स्टार वाई और एक इसके लग जाएगा वाई के, ठीक है। और साइड में क्या लिखेंगे, using Cauchy using using Cauchy square inequalities, inequalities, ठीक है, इनइक्वलिटीज। फिर देखिए नेक्स्ट स्टेप में क्या आ जाएगा, इस साइड में तो है ये टी स्टार वाई का होल स्क्वायर, अब यहां वापस से क्या आ जाएगा, एक तो इसके लग जाएगा टी, एक तो इसके लग जाएगा टी, एक इसके लग जाएगा टी स्टार वाई और एक इसके लग जाएगा वाई। क्यों लग जाएगा भाई, क्योंकि साइड में लिख देना कि चूंकि ऐसे था एक्स और वाई है, अगर ऐसे होता ना एक्स और वाई, वो ऐसे होता है norm of x into norm of y, ठीक है। ये लिख देना कि चूंकि अगर दो प्रोडक्ट में होते हैं norm of x y less norm of x into norm of y, ये भी हमारे पास एक पीछे की प्रॉपर्टी और खूब अच्छे से आपको पता है, जिसे ट्रायंगल इनइक्वलिटीज बोलते हैं शायद, है ना, ट्रायंगल इनइक्वलिटी जिसे बोलते हैं, ट्रायंगल इनइक्वलिटी नहीं बोलते, कोई दूसरी बोलते हैं इसे। तो लिख देना कि चूंकि एक्स और वाई ऐसे होते हैं तो ये इस प्रकार से आ जाएगा। अब देखिए ध्यान से देखिए सावधानी पूर्वक, एक टी स्टार वाई से काटना नहीं है आपको, एक टी स्टार वाई से एक टी स्टार वाई कैंसिल हो जाएगा, एग्जाम में नहीं काटना है, इसका स्क्वायर हट जाएगा बस। तो ये क्या होगा हमारे पास टी स्टार वाई और ये क्या बचेगा टी इंटू वाई, और एवरीवेयर बता देना वाई एच के अंदर है, एवरीवेयर आप बता देना वाई है वो हमारे पास है एच के अंदर है, ठीक है। तो यहां से देखिए ध्यान से, ये टी स्टार वाई का एक है, ये इस वाले एक से कैंसिल हो जाएगा, ऐसे बचेगा T star y is equal to ये वाली कंडीशंस, ठीक है। मैं एक बार यहां लिख लेता हूं, ये हमारे पास कुछ इस प्रकार से बचेगा, ये हमारे पास कुछ इस प्रकार से बचेगा, बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप्स करोगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो ये टी और ये वाई, ये टी और ये वाई, वाई बिलोंग करती है एच के अंदर, वाई बिलोंग करती है हमारे पास ही एच के अंदर, ठीक है। अब देखिए इक्वेशंस वन के अकॉर्डिंग देखिए t is continuous, ये देखिए इक्वेशंस वन के अकॉर्डिंग देखिए t is continuous, तो हम लिखेंगे from equation one, from equations one t is continuous, कंटिन्यूअस। इसका मतलब क्या होता है भाई, नॉर्म ऑफ टी क्या है, के आएगा जो ग्रेटर होगा जीरो से, जो ग्रेटर होगा जीरो से। सो टी स्टार वाई हमारे पास क्या आ जाएगा, सो टी स्टार वाई है वो हमारे पास क्या आ जाएगा, सो टी स्टार वाई है वो हमारे पास ऐसे आ जाएगा K into norm of Y, K into norm of Y, everywhere K greater क्या है, जीरो है, और वाई बिलोंग करता है एच के अंदर। बताइए भाई बाउंडेड वाली कंडीशंस आ गई कि नहीं आ गई, तो हम लिखेंगे that implies T star है ये हमारे पास बाउंडेड है, और आपको पता है बाउंडेड है तो ये हमारे पास कंटिन्यूअस भी है। यस, यूनिट फोर्थ के अकॉर्डिंग आप अच्छे से समझ जाओगे। अगर फोर्थ क्लियर नहीं है तो ये बात आप कभी भी नहीं समझ पाओगे, बस हाँ में हाँ जरूर मिलाओगे। तो ये टी स्टार हमारे पास क्या आ गया, कंटिन्यूअस भी आ गया, टी स्टार हमारे पास कंटिन्यूअस भी आ गया। इसका मतलब ये थ्योरम हमारे पास कंप्लीट प्रूफ ही हो गया है। इसका मतलब हमारे पास ये थ्योरम कंप्लीट प्रूफ हो गया है। तो लास्ट ही लास्ट में क्या लिखोगे, सो we से दैट. अब समझ लो भाई, इसके बाद लास्ट ही लास्ट में क्या लिखोगे, सो we से दैट. अतः हम कह सकते हैं कि ऐसा का ऐसा थ्योरम का स्टेटमेंट आप वापस लिख दियो। यस, लास्ट में सो we से दैट और ऐसा का ऐसा थ्योरम का स्टेटमेंट आप एक बार वापस लिख दियो। टाइम आपको जरूर लगेगा बट आपका सिंगल नंबर नहीं कटेगा। यस, आपको टाइम लगेगा बट आपका एक भी अंक एग्जाम में नहीं कटेगा। और इसके साथ जो दूसरा क्वेश्चन आएगा वो बिल्कुल छोटा सा आएगा, ताकि आप इस यूनिट को कंप्लीट कर सकें। और अगर आप मान लो यूनिट पूरा पेपर पढ़ के जाते हो, unit first second third fourth, तो यहाँ तक आप आते आते लगभग थक चुके होंगे। टाइम भी आपके पास 15-20 मिनट का ही बाकी रहेगा एग्जाम में। तो उस अंडर प्रेशर की वजह से जो लास्ट ही लास्ट क्वेश्चन आता है, क्योंकि एक तो ये होगी यूनिट फिफ्थ और इसके मान लो आपने 9 नंबर का क्वेश्चन ही मिलेगा आपको, ए कर लिया। अब आप लास्ट ही लास्ट क्वेश्चन कर रहे हो पेपर का, तो वैसे भी बिल्कुल कम टाइम बचता है और आजू बाजू वाले उठ के जाने लगते हैं, तो एक अजीब सी घबराहट होने लगती है। उस वजह से ये जो क्वेश्चन आता है ये हमेशा ही छोटा आता है, बिल्कुल चार लाइन पाँच, चार पाँच का तो नहीं होगा बट आधा पेज या पौन पेज के आसपास आएगा, मतलब लगभग एक पेज तक आपका इसका पूरा पूरा काम बन जाएगा। इस हिसाब से पेपर डिजाइन होता है, ठीक है। हाँ, वो अलग बात है कि आप यूनिट फिफ्थ को पहले करो, थर्ड को बाद में करो, बट अगर आप अच्छे से इसकी तैयारी करके जाते हो तो आपके पास पर्याप्त मात्रा में ही समय रहेगा, ठीक है। तो ये हमारे पास एक थ्योरम थी, बहुत ही शानदार शानदार थ्योरम है। अब देखिए इसी थ्योरम के स्टेटमेंट का हम क्या करते हैं, ये क्या है भाई, adjoint operator. तो मैंने एक बार काटा पीटी कर दी है, अब इसी को मैं वापस लिख रहा हूं, समझिए एक बार मैं इसको लिख रहा हूं यहां से कि लेट, लिखो मेरे साथ साथ, ऐसे करो, टॉपिक लगाओ आगे वाला हिल्बर्ट, टॉपिक लगाओ आप Hilbert adjoint operator, adjoint operator पूरा लिखो आप Hilbert adjoint operator. अब आप नेक्स्ट हेडिंग डालो Hilbert adjoint operator, Hilbert adjoint operator, ठीक है, क्योंकि अभी हमने इस थ्योरम के स्टेटमेंट को पूरा प्रूफ किया, इसका मतलब ये हंड्रेड परसेंट सत्य है और यही हमारे पास Hilbert adjoint operator कहलाएगा। यस, यही हमारे पास Hilbert adjoint operator है कहलाएगा, ठीक है। तो Hilbert adjoint operator में आप लिखिए ऐसा कैसा, let capital T be an, let capital T be an operator, let capital T be an operator on a Hilbert space, on a Hilbert space, then there exist, then अब की बार प्रूव that हटा दो, then there exist, then there exist a unique, then there exist a unique adjoint operator, adjoint operator T star of T on H, on H का मतलब on Hilbert space H, such that, such that, such that T x comma y is equal to x T star y, everywhere x y belong करते हैं H के अंदर, एवरीवेयर x y belong करते हैं H के अंदर। तो यहां से आपने बहुत ही बेशकीमती एक बात सीख ली है कि T इस साइड में है तो T रहेगा, यहां से राइट साइड की ओर ले जाते हो तो T star, या उल्टा देखें T star है लेफ्ट साइड में लाते हैं तो T हो जाएगा। यही हमारे पास Hilbert adjoint operator कहलाता है। यस, आपने जो थ्योरम का स्टेटमेंट पढ़ा है यही एक्सटेंस थ्योरम का है, यही हमारे पास Hilbert adjoint operator कहलाता है। तो आप लिख लीजिए और इसका स्टेटमेंट आप ऑलरेडी याद रख चुके हैं, इसलिए Hilbert adjoint operator की डेफिनेशन याद करते वक्त आपको किसी भी प्रकार की परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि आपने बिल्कुल ये स्टेटमेंट ऑलरेडी याद कर चुके हैं। यही हमारे पास है Hilbert operator या adjoint operator कहलाता है। और इसके अंदर भी मेन ये वाली लाइन मत भूल जाना बस कि T x comma y is equal to x T star y. तो टी स्टार क्या है, यूनिक है, देखिए ध्यान से देखना, यूनिक है, इसके जैसा कोई दूसरा नहीं है। तो unique adjoint operator T star है वो टी के ऊपर ऑन एच के ऊपर सच that. और ये वाली लाइन मैं लिखवा ही चुका हूं कि operator on Hilbert Space क्या होता है।
तो कुल मिला के थ्योरम वन है आपको तीन प्रकार से एग्जाम में पूछी जाएगी। पहली पहली थ्योरम है टाइप फर्स्ट। मान लो एग्जाम में देना ही चाहे इसे तो वो ऐसे दे सकता है कि state and prove, state and prove Eckstein's theorem, Eckstein's theorem on Hilbert space, of Hilbert space, of Hilbert space, Hilbert space. ठीक है, पहली ही पहली थ्योरम्स अगर वो देना चाहे तो ऐसे दे सकता है, अथवा लगा के आपको दूसरी प्रकार से भी, अब आप इसका क्वेश्चन लिखिए, इसका क्वेश्चन आपको ऐसे भी दे सकता है, state and prove, state and prove Hilbert adjoint operator, state and prove Hilbert adjoint operator, Hilbert adjoint operator. या आपको तीसरी प्रकार से ये दे सकता है, टाइप थर्ड आपको ऐसे दे सकता है कि let T be an operator on a Hilbert space, then there exist a unique adjoint operator T star of T on H such that T x y is equal to x T star y। ये आपको थर्ड टाइप से दे सकता है। आपने देखा होगा तीनों में एक ही बात है, एक ही समानता है। अगर आपको ऐसे दे दिया state and prove Eckstein's theorem of Hilbert space, तो मैं बता रहा हूं थोड़ी बहुत जिसकी तैयारी होगी, हल्का फुल्का पड़ा होगा, उसका पेन तक नहीं चल पाएगा इसके अंदर। चाहे ये वाला स्टेटमेंट दे दो और ऐसे दे देगा state and prove Hilbert adjoint operator, तो भी यही स्थिति है, बिल्कुल एक लाइन भी पूरी नहीं होगी पेपर के अंदर। State and prove Hilbert adjoint operator, ये लो कर लो बात, अगर अच्छे से बेसिक याद होगा तो आप लिख पाओगे। हाँ, अगर ऐसे दे दिया let T be an operator on a Hilbert space H, then there exist a unique adjoint operator T star, तो बात वही है ऐसी की ऐसी, बट इसके अंदर दो तीन बार कम से कम ऐसे तो होगा तीन चार लाइनें तो लिखें, क्योंकि तीन लाइन देख के अगर उल्टा सुल्टा घुमा के लिखोगे, जो नहीं पढ़ता उसकी बात कर रहा हूं मैं, हालांकि मेरे को नहीं करनी चाहिए इनकी बातें, फिर भी आप ध्यान रखोगे तीनों प्रकार के स्टेटमेंट इसके अंदर पूछे जा सकते हैं। और हमने अभी तक लेक्चर्स वन और यही का कंटिन्यूसली लेक्चर्स टू, दोनों लेक्चर्स के अंदर हम तीन बातें सीख चुके हैं। पहली ही पहली डेफिनेशन हम ये पढ़ चुके हैं कि ऑपरेटर क्या होता है, है ना भाई। पहले हम पहले सीख चुके हैं operator on a Hilbert space. मैं एक बार बताना चाहूं ब्रीफ में, संक्षिप्त में, कि हमने अभी तक क्या सीखा है। इसके लिए आप ध्यान रखोगे कि operator on a Hilbert space क्या होता है। दूसरा हमने लेक्चर्स वन में सीखा था कि हमारे पास फंक्शनल क्या होता है। दोनों एक जैसे हैं। इसको याद रखने का तरीका है टी एच से एच है, टी है वो हमारे पास लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन होना चाहिए, टी है वो हमारे पास कंटिन्यूअस होना चाहिए।
इसी प्रकार फंक्शनल में हमने y फिक्स किया था तो एफ वाई बिलोंग एच से सी है, एच से कॉम्प्लेक्स वाला सी है। यहाँ f of y L T होना चाहिए और एफ ऑफ वाई हमारे पास कंटिन्यूअस होना चाहिए। लैंग्वेज में कैसे लिखोगे, लेक्चर्स वन के स्टार्टिंग में दोनों डेफिनेशंस को बता रखा है। ये हमारे पास तीसरी डेफिनेशन हो गई Hilbert adjoint operator. ध्यान से देखिए, ये हमारे पास तीसरी डेफिनेशन हो चुकी Hilbert adjoint operator. Hilbert adjoint operator की डेफिनेशन ये है, इसी को थ्योरम वन बना के ऐसे लिख सकता है, या इसी को थ्योरम वन बना के state and prove extension theorem of Hilbert space लिख सकता है, या इसी को थ्योरम बना के state and prove Hilbert adjoint operator लिख सकता है। तो ये मैक्सिमम तीन प्रकार से एग्जाम में घूम के आएगी। तीन definitions operator on a Hilbert space, functional और Hilbert adjoint operator, तीनों डेफिनेशंस इसने अपने आप के अंदर कवर कर लिया है। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा Hilbert adjoint operator, extension theorem of Hilbert space और इसका स्टेटमेंट, यानी अब इसका स्टेटमेंट तो आप रट ही लो, है ना, एकदम से रट लो, ताकि ये Hilbert adjoint operator की डेफिनेशन है ये आपके बहुत ही अच्छे से याद हो जाए। अब आगे वाले लेक्चरों में क्या होगा, केवल ये स्टेटमेंट बार बार काम में लेंगे। यस, टी एक्स कॉमा वाई, अगर मैं टी को इधर ले जाऊं तो एक्स और T star Y, everywhere X Y belong करेंगे एच के अंदर। अब आप इस स्टेटमेंट्स को ध्यान रखिएगा, इसे हम बार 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 काम में लेंगे ताकि आपके Hilbert adjoint operator है ये अच्छे से याद आ जाए। और साथ साथ ये बहुत ही बेशकीमती बात है कि यूनिक adjoint operator है, यानी इसके जैसा दूसरा नहीं है। तो ये आज का लेक्चर्स यहीं पर समाप्त होता है। आपको चाहिए एक बार आप फिर से लेक्चर्स वन और लेक्चर टू, टाइम है तो जरूर एक बार वापस रिवाइज कीजिए। इससे पहले अपने नोट्स बनाइए, एक बार खुद से लिखने की कोशिश कीजिए और देखिए यूनिट फोर्थ है वो इसके अंदर साठ परसेंट से लेके नब्बे प्रतिशत तक ऐसी की ऐसी मैच हो रही है इन थ्योरम की स्टेप्स के अंदर। तो यूनिट फोर्थ ही है, वैसे थोड़ा सा एडवांस लेवल इसका चल रहा है। छोटी छोटी बातें, extension theorem of Hilbert space, operator on a Hilbert space, functional और Hilbert adjoint operator क्या होते हैं, ये हमने काफी अच्छे से यहाँ से सीख लिया है। ठीक है, अब हम नेक्स्ट लेक्चर्स में आपको मिलेंगे एक और थ्योरम के साथ, ताकि आपकी T X Y X T star Y को किस प्रकार से काम मिले इसको अच्छे से प्रैक्टिस करें, ताकि आप ये Hilbert adjoint operator की इस डेफिनेशंस को अप्लाई करना सीखें। यस, तो मिलिए मेरे को नेक्स्ट लेक्चर्स नंबर थ्री में, वहां से हमारे पास एग्जाम की दृष्टि से और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन स्टार्ट होंगे। ये थ्योरम भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थी, ठीक है भाई, ध्यान रखना ये वाली थ्योरम भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थी, क्योंकि तीन प्रकार से ये एग्जामिनेशंस के अंदर घूम के आ सकती है। ठीक है, तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट लेक्चर्स नंबर थ्री के अंदर।